एवरीवन, ये वीडियो जो है वो CLASS 5 के स्टूडेंट्स के लिए है और CLASS 5 में आज हम लोग साइंस का लेसन 3 करने वाले हैं, जिसका टाइटल है स्केलेटन एंड मसल्स, मतलब कंकाल और मांसपेशियां। सबसे पहले हम लोग को इसमें पढ़ना है ऑर्गन सिस्टम के बारे में। देखिए, हमारा शरीर जो है वो कई सारे कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। कोशिकाओं के एक समूह को जो है हम लोग टिश्यू यानी कि ऊतक कहते हैं और टिश्यूज जो होती हैं वो आपको एक साथ मिलकर ऑर्गन यानी कि अंग का निर्माण करती हैं और ऑर्गन एक साथ मिलकर क्या करते हैं, अंग ऑर्गन सिस्टम का निर्माण करते हैं। कई सारे ऑर्गन्स जब एक साथ मिलकर किसी पर्टिकुलर काम को करते हैं तो उसको हम लोग ऑर्गन सिस्टम कहते हैं। पहले के क्लासेस में भी आप लोग ऑर्गन सिस्टम के बारे में पढ़ चुके हो, जैसे कि digestive system, respiratory system. Digestive system क्या करता है, हम जो खाना लेते हैं उसको स्मॉलर पीसेस में तोड़ता है और ताकि हमारा शरीर जो है उसका प्रयोग में ला सके। रेस्पिरेटरी सिस्टम में भोजन से जो है एनर्जी को तोड़ा जाता है हमारे शरीर के द्वारा। इसके अलावा जो है सर्कुलेशन रेस्पिरेटरी सिस्टम में ये ध्यान रखिएगा कि ऑक्सीजन हमारे शरीर लेता है। इसके अलावा सर्कुलेटरी सिस्टम जो परिसंचरण तंत्र होता है उसमें भोजन या फिर केमिकल्स या फिर दूसरे गैस या वेस्ट मटेरियल का शरीर में परिवहन होता है। इसके अलावा स्केलेटन सिस्टम होता है जो कि हमारे शरीर को शेप और साइज देने का काम करता है। मस्कुलर सिस्टम जो होता है वो हमारे शरीर का जो पोस्चर है, जो हमारे शरीर का ढांचा है, कैसे हम लोग को बैठना उठना चाहिए, ये फिजिकल डूइंग जो है वो कैसी होनी चाहिए, हमारा काम वगैरह, तो इसको कंट्रोल करता है। इसके अलावा जो नर्वस सिस्टम होता है, तंत्रिका तंत्र, ये जो है हम लोगों को चीज़ों को पहचानने में और जो हमारे आसपास चेंजेस हो रहे हैं उसके अनुसार जो है हमारे सोचना समझने का तरीका को कंट्रोल करता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र जो होता है वो हमारे शरीर से जो आपको उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, जो वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, उनको बाहर निकालने का काम करता है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो प्रजनन तंत्र होता है, इससे जो है हम लोग क्या करते हैं, प्रजनन करते हैं, बेबी का बर्थ देने का प्रोसेस होता है इसके अंतर्गत। वहीं एंडोक्राइन सिस्टम जो होता है समन्वय करता है हमारे शरीर के अलग-अलग हिस्सों के बीच जो आपको समन्वय है, नियंत्रण है, वो करने का काम जो है एंडोक्राइन सिस्टम के द्वारा होता है। मेन हम लोग को स्केलेटन सिस्टम यहाँ पर जानना है। जो स्केलेटन सिस्टम और मस्कुलर सिस्टम है वो आपको एक दूसरे के साथ जुड़कर हमारे शरीर में जितने भी मूवमेंट्स हो रहे हैं, जैसे हाथ हिला रहे हैं, पैर हिला रहे हैं, ये सब जो है इन्हीं दोनों के द्वारा कंट्रोल हो रहा है। स्केलेटन सिस्टम के बारे में जो है आप लोग पहले भी पढ़ चुके हो, तो हम लोग थोड़ा जो है एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं। जो स्केलेटन सिस्टम है, जैसे कि आप अपने पाम को प्रेस करते हो, ठीक है, तो आपको जो है कुछ आपको हार्ड सा चीज़ महसूस हो रहा है ना, जब आप अपनी हथेली को प्रेस करोगे तो ये जो हार्ड सा चीज़ आपको महसूस हो रहा है वो क्या है, आपकी हड्डी है। हमारे शरीर में जो है कुल 206 हड्डियाँ मौजूद होती हैं और ये जो होती हैं अलग-अलग शेप और साइज की होती हैं। यू कैन फील, यानी कि आप देखिएगा कि आपके पैर या फिर हाथ के बोन्स क्या होते हैं, लंबे लंबे होते हैं। वहीं आपके उंगली वगैरह का जो आपको बोन है या कलाई वगैरह का वो छोटा-छोटा होता है। जो हमारे शरीर में ये हड्डियों का ढांचा है, इसी को हम लोग स्केलेटन यानी कि कंकाल कहते हैं। The ear lobe and the tip of the nose, जो हमारा कान है या फिर जो हमारा नाक है वो सॉफ्ट बोन से बन, मिलकर बना हुआ है और इस सॉफ्ट बोन को हम लोग कार्टिलेज कहते हैं। हर एक जो हड्डी होती है वो आपको बाहर से ही केवल आपको हार्ड होती है, अंदर जो है इसके काफ़ी स्पॉन्जी टिश्यू भरा हुआ रहता है और जो आपको <clears throat> The long bones of the body have central cavity, यानी कि जो हमारे शरीर की लंबी हड्डियाँ होती हैं ना, इनके बीच जो होता है आपको खुला स्थान होता है जो कि बोन मैरो से भरा हुआ रहता है। ये बोन मैरो क्या करती है, ब्लड सेल को बनाने का काम करती हैं। बोन, बोन्स जो होते हैं, जो हड्डियाँ हमारी होती हैं, वो क्या चीज़ से बनी हुई होती हैं, तो कैल्शियम, फास्फोरस और दूसरे आपके फाइब्रस मैटर से मिलकर बनी हुई होती हैं। ये क्या करती हैं, आपको सेल्स और कई तरीके के आपके सेल के ज्वाइंट होने से मिलकर हड्डियों का निर्माण होता है। अब हम बात करते हैं पार्ट्स ऑफ स्केलेटन। तो, तो जो हमारे स्केलेटन है वो आपको मुख्य रूप से बटा हुआ है हमारे खोपड़ी में, हमारे बैकबोन यानी कि रीढ़ की हड्डी में, रिब केज यानी कि जो हमारा जो पसली होता है उसमें, और लिम्स मतलब हाथ पैर में। तो स्कल बोन की हम बात करते हैं, जो स्कल बोन होता है उसमें कुल मिलाकर बाईस हड्डियाँ होती हैं, जिसमें आठ हड्डियाँ जो होती हैं वो बिल्कुल फ्लैट होती हैं और एक दूसरे से इंटरलॉक्ड होती हैं। दे गिव, ये जो होती हैं हमारे हेड को एक शेप देने का काम करती हैं, और बाकी के जो चौदह बोन्स होते हैं वो हमारे फेस में लगे हुए होते हैं, जिसमें ऊपर ऊपर वाला जो जबड़ा होता है वो बिल्कुल फिक्स्ड होता है, ऊपर वाले जबड़े को आप हिला नहीं सकते हो, नीचे वाला जो जबड़ा होता है वो उसको हम लोग मूव कर सकते हैं। जो स्कल होता है वो हमारे मस्तिष्क की रक्षा करता है, मस्तिष्क चूँकि काफ़ी नाजुक अंग है। और इसके अलावा द स्कल ऑल्सो है जो होल्स, और हमारे खोपड़ी को देखिएगा तो उसमें जो है ना आपको छेद दिखाई पड़ेगा जिसमें आपको नाक और आँख हमारा स्थित होता है। इसके बाद होता है हम लोग का बैकबोन या फिर स्पाइन, जिसको हम लोग रीढ़ की हड्डी कहते हैं। ये जो होता है हमारे शरीर के मुख्य धुरी बनाने का काम करता है, लेकिन ये जो है केवल एक ही हड्डी का नहीं बना हुआ होता है, इसमें लगभग तैंतीस छोटी छोटी हड्डियाँ होती हैं जिनको हम लोग वर्टिब्रेटा कहते हैं, ठीक है। देयरफॉर यानी कि ये जो बैकबोन है इसको हम लोग वर्टिब्रल कॉलम भी इन जनरल दूसरी भाषा में कहते हैं, या फिर दूसरा नाम इसको वर्टिब्रल कॉलम भी दिया जाता है। ये जो है हमारे स्पाइनल कॉर्ड की रक्षा करता है, जो तंत्रिका तंत्र होता है उसको। While it is a bundle, यानी कि जो स्पाइनल कॉर्ड है वो आपको नर्व्स का ऐसा बंडल होता है जो कि सीधे के सीधे ब्रेन से जुड़ा हुआ रहता है। Since the backbone is made up of, यानी कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी है वो आपको बहुत सारे छोटे छोटे हड्डियों से मिलकर बनी हुई है। यही कारण है कि हम लोग क्या करते हैं, बैकबोन को आसानी से डायरेक्ट क्या करते हो आप अपने पीठ को झुका सकते हो, उसको बेंड कर सकते हो। तो ये सब जो है हम लोग आपको सिर्फ इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि ये कई सारे छोटी छोटी हड्डियों का समूह होती है। अब हम बात करते हैं रिब केज यानी कि पसलियों की। जो हमारा रिब केज है ये हमारे चेस्ट के पास जो है जितनी हड्डियां हैं वो रिब केज का निर्माण करती हैं। ये जो है हमारे हृदय को और हमारे फेफड़ों को सुरक्षित रखने का काम करते हैं। हम मानव शरीर में जो है बाईस जोड़ी आपके ये पसलियाँ पाई जाती हैं। ये लॉन्ग बोन उनके बीच में जो है बिल्कुल यहाँ पर देखिएगा ना, एक बीच में सीधे निकल रहा है ना बोन जो पसलियों के बीच में, ये जो बीच वाला बोन होता है इसको हम लोग स्टर्नम कहते हैं। ये जो होता है सारे जितनी भी पसलियाँ हैं उनको एक साथ होल्ड करने का काम करता है। ये पीछे से बैकबोन से अटैच्ड होती हैं और आगे चलकर स्टर्नम में मिल जाती हैं, इसलिए जो है इनको हम लोग फ्लोटिंग बोन्स भी कहते हैं। You can find feel your limbs, यानी कि आप अपने पसलियों को जो है अगर आप अपने पीछे या फिर चेस्ट के पास अपने हाथ ले जाकर टच करो तो आप उसको फील भी कर सकते हो। अब हम बात करते हैं लिम्स यानी कि हाथ या फिर पैर के जो हड्डियाँ होती हैं, तो जो हमारा हिप बोन होता है।
एक जो हमारा हिप बोन होता है वो आपको मुख्यतः तीन हड्डियों की एक साथ जुड़ के जुड़ने से मिलकर बना हुआ होता है। The bones of lower limbs, जो हमारे पैर की हड्डियाँ होती हैं वो आपको हिप बोन से जुड़ी हुई रहती हैं। और बाकी the upper half of the legs, the upper half of the leg has a bone called, यानी कि जो हमारा पैर है ना उसके ऊपर का जो पार्ट है वो आपको थाई वाला जो मेन पार्ट है, थाई बोन, वो हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है जिसको हम लोग फीमर कहते हैं, ठीक है। और जो लोअर हाफ है वो आपको थोड़ा सा छोटा होता है, जिन जिनको हम लोग सीन बोन या फिर काफ बोन भी कहते हैं। और आगे चलकर जो है यही हड्डी आपको आपके पैर पाँव से मिल जाती है, फीट से, जिसके जिसमें जो है कई सारी छोटी छोटी हड्डियाँ लगी हुई रहती हैं। जो अपर आर्म होता है वो आपको ज्वाइंट होता है, जो ऊपर वाला बाँह होता है वो आपका शोल्डर से जुड़ा हुआ रहता है गिडल जॉइंट के द्वारा। It is made up of, जो हमारा ऊपर वाला आर्म होता है वो आपके <clears throat> दो हड्डियों के मुख्य रूप से जुड़ने से बना हुआ होता है। वो दो हड्डियाँ कौन कौन सी है? शोल्डर ब्लेड और collar bone. The upper arms has one bone called, यानी कि जो ऊपरी आपको बाँह होता है उसमें एक लंबी सी हड्डी होती है जिसको हम लोग ह्यूमरस कहते हैं। और जो लोअर आर्म होता है उसमें दो छोट दो लंबी हड्डियाँ होती हैं जिनको हम लोग रिस्ट या फिर जो हमारे हाथ का निर्माण करती है ना वो होती हैं। जो थाई बोन फूमर होता है वो आपको हिप बोन से जुड़ा हुआ रहता है पेल्विक गर्डल के द्वारा। अब हम बात करते हैं जोड़ की, यानी ज्वाइंट की। जब दो हड्डियों हड्डियाँ एक साथ जुड़ती हैं ना उस जगह को हम लोग ज्वाइंट यानी कि जोड़ कहते हैं। जो हड्डियाँ होती हैं उनको एक साथ जोड़ने का काम जो है वो आपको एक तंतु होता है जिसको हम लोग लिगामेंट कहते हैं, वो करता है। ये क्या करते हैं कि हमारे जो बोन्स होते हैं उनके मूवमेंट को कंट्रोल करने का काम करते हैं। और आपको इसके अलावा जो हमारा बोन्स का मूवमेंट है उसको और ज़्यादा फ्लेक्सिबल बनाने के लिए जो है जोड़ पर आपको नरम नरम हड्डियाँ पाई जाती हैं जिनको हम लोग कार्टिलेज कहते हैं। ये जो है हमारे हड्डियों को घिसने से बचाते हैं। ज्वाइंट्स जो होते हैं वो मूवेबल और इमूवेबल इमूवेबल दोनों होते हैं, मतलब कि कुछ जो हैं उनको हम लोग आपको मूव कर सकते हैं और कुछ को नहीं मूव कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ ज्वाइंट हम लोग देख लेते हैं। जो पाइवोट ज्वाइंट होता है सबसे पहला, ये हमारे स्कल और हमारे जो खोपड़ी होती है ये और हमारे रीढ़ की हड्डी में पाया जाता है। ये ज्वाइंट जो है, इसी ज्वाइंट के कारण हम लोग क्या करते हैं, अपने हड्डी को ऊपर जो हमारा सर है उसको हम लोग ऊपर नीचे या फिर अगल बगल में घुमा पाते हैं। बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट जो होता है ना, इसको हम लोग <clears throat> ये जो होता है हम लोगों का हिप्स या फिर शोल्डर वगैरह में पाया जाता है, कंदुक खलिका कहा जाता है इसको हिंदी में। इट अलाउज मूवमेंट, इससे जो है हम क्या करते हैं अलग अलग डायरेक्शंस में मूवमेंट कर पाते हैं। अपने आर्म्स को क्या करते हो, हड्डी को आप चारों तरफ घुमा सकते हो ना सारे डायरेक्शंस में, तो वो इसी ज्वाइंट के कारण होता है। इसके बाद होता है स्लाइडिंग ज्वाइंट, जो कि हमारे आपके रिस्ट वगैरह में पाया जाता है, जो आपको ये हो गया कलाई हो गया या एंकल होता है जो फुट का, वहाँ पर जो है ये पाए जाते हैं, वर्टिब्रा में भी पाए जाते हैं। इससे जो है आप अपनी हड्डियों को मोड़ सकते हो, ट्विस्ट कर सकते हो, टर्न कर सकते हो, इसीलिए जो है इनको हम लोग स्लाइडिंग ज्वाइंट कहते हैं। इसके बाद होता है हिंज ज्वाइंट। ये जो है हम लोगों का हिंज का मतलब समझिए कि दरवाज़ा, दरवाज़ा को देखते हो आप एक ही साइड में घुमा पाते हो, है ना, दूसरे साइड से खो, नहीं खोल पाते हो। तो ये जो हड्डी होती है वो हम लोगों की एल्बो में या फिर फिंगर में या फिर नीज़ वगैरह में पाई जाती है। जैसे कि आप, आपका केहुनी है तो केहुनी से आप अपने हाथ को आगे की तरफ तो मोड़ लोगे लेकिन पीछे की तरफ नहीं ना मोड़ पाते हो, थोड़ा मोड़ कर देखो तो पीछे की तरफ आप नहीं मोड़ पाओगे। तो ये क्या है, आपको एक ही साइड मूव होता है, ये होता है हम लोग का हिंज जॉइंट। अब होता है केयर ऑफ बोन्स, यानी कि हड्डियों की हम देखभाल कैसे करें। तो हम लोगों को जो है पर्याप्त मात्रा में अंडा, मछली, फल, हरी सब्जियाँ और दूध वगैरह लेना चाहिए ताकि हमारी हड्डियाँ जो है वो स्ट्रांग बन सके। इसके अलावा जो है हम लोगों को जो है वी शुड ऑल्सो गो, यानी कि सूर्य प्रकाश में भी जो है हम लोग को रहना चाहिए, ये भी हमारी हड्डियों के लिए अच्छा होता है, उससे विटामिन डी मिलता है। इसके बाद बात करते हैं मसल्स की। जो बोन्स होते हैं वो मसल्स के बिना मूव नहीं कर सकते हैं। मसल्स क्या होते हैं, आपके इलास्टिक इशूज़ होते हैं जिनको हम लोग छोटा या बड़ा कर सकते हैं, और ये जो है आपके हड्डियों से जुड़े हुए रहते हैं एक तंतु के द्वारा जिसको हम लोग टेंडन कहते हैं। अब अगर मसल्स के प्रकार की बात करें तो पहले होते हैं वॉलेंट्री मसल्स। ये ऐसे मसल्स होते हैं जो कि हमारे नियंत्रण में चलते हैं। जैसे हमारी हड्डी है, हमारा हाथ है, हमारा पैर है, तो इनके मसल्स को हम जब चाहे घुमा उमा सकते हैं। लेकिन वही जो इनवॉलेंट्री मसल्स होती हैं वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहती हैं। जैसे कि आपका हार्ट बीट है तो आप अपने हार्ट बीट को अपने अनुसार नहीं चला सकते हो। आपके आँख के ऊपर जो आपका पलक झपकता है वो मसल्स हैं, तो उनको भी जो है आप अपने अनुसार नहीं चला सकते हो। तो ये सारे इनवॉलेंट्री होती हैं जिनको हम अपने मसल से नहीं चला, जिनको हम अपनी मर्जी से नहीं चला सकते हैं। इसके बाद होते हैं कार्डियक मसल्स। वॉलेंट्री को ऐच्छिक और इनवॉलेंट्री को अनैच्छिक पेशी कहते हैं। कार्डियक मसल्स जो है वो आपको हद मस, हद पेशी होती है, हृदय पेशी एक्चुअली में इसको कहते हैं, जो कि आपको हृदय का निर्माण करती हैं और ये जो है अपने आप ही चलती हैं। ये जो है आपको हार्ट बीट वगैरह को कंट्रोल करने का काम करती हैं। ये मसल्स हमारी काम कैसे करती हैं, तो जो हमारी ऐच्छिक पेशियाँ होती हैं ये बोन से जुड़ी हुई रहती हैं टेंडन के द्वारा, पहले ही बताएं हम। इसके अलावा ये मसल्स क्या करती हैं, मसल्स जो होती हैं वो pull the bone and thus produce movement, यानी कि ये हड्डी को खींचती हैं और इस तरीके से जो है ये मूव करती है कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करके, मतलब संकुचन और प्रसारण ये करती हैं। जब आपको मसल्स जो होते हैं वो आपको शॉर्टन होते हैं, जब सिकुड़ते हैं तो हमारी हड्डियाँ जो है वो पास पास आ जाती हैं। जो आपके मसल्स होते हैं वो हमेशा जो है पेयर्स में काम करते हैं। जैसे कि अगर आप अपना लोअर आर्म ऊपर उठा रहे हो तो आपके बाइस बाइसेप मसल्स भी जो हैं, bicep muscles in your upper arm contract, वो क्या होंगे आपके सिकुड़ेंगे। जैसे कि हाथ अपना ऊपर उठा रहे हो तो जो देखिएगा लोग अपना जो बॉडी दिखाते हैं, जो बाइसेप्स दिखाते हैं, उनका मसल्स ऊपर आ जाता है ना, क्यों आ जाता है, क्योंकि वो सिकुड़ रहा है वहाँ का मांस। और वहीं जो है जब वो फैलाएंगे तो बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा, यानी कि वहाँ का मांस क्या हो रहा है आपको फ्लैट हो रहा है, ठीक है। तो यही जो है आपको बाइसेप्स और ट्राइसेप्स के कॉन्ट्रैक्शन में होता है। अब हम लोग मसल्स का ध्यान कैसे रख सकते हैं, तो हमारे मसल्स के ध्यान रखने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा जो है हम लोगों को क्या करना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में अंडा, मीट, मछली, हरी सब्जियां वगैरह लेना चाहिए ताकि जो है हमारे मसल्स जो हैं वो स्वस्थ बने रहें।
अब जो है हम लोग इसका एक्सरसाइज कर लेते हैं। Which of the following system give shape and support to your body, इसमें आप स्केलेटन सिस्टम के आगे टिक मार लीजिए। The skull of a bone, skull में कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो बाईस हड्डियाँ होती है, बाईस के आगे टिक मार लीजिए। रिब केज में कितने जोड़ी मसल्स पाए जाते हैं? रिब केज में जो है बारह जोड़ी, देखिए कितने जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं। तो रिब केज जब हम पढ़ा रहे थे तो आपको बता रहे थे कि रिब केज में जो है आपको बारह जोड़ी, यहाँ पर देखिए बारह जोड़ी पसलियाँ पाई जाती हैं। तो ये जो है इसमें आप बारह भर लीजिए। कहाँ गया हम लोग का इससे, ये रहा हम। तो इसमें जो है बारह के आगे टिक मार लीजिए थर्ड वाले में। बोन्स कैनॉट मूव विदाउट, यानी बोन्स जो है वो मूव नहीं कर सकते हैं। मसल्स के आगे टिक मार लीजिए। लॉन्ग कर्व्ड बोन सर्कल, यानी कि जो लंबी हड्डियाँ होती हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, जो लंबी और मुड़ी हुई हड्डियाँ होती हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, तो ये जो है हमारी लिम्स, लिम्स के आगे टिक मार लीजिए। अब जो है इसको भर लीजिए आप लोग, fill in the blanks. The dash are the trip tip of the nose that makes our substances, तो इसमें जो है आप the dash and the tip of the nose are made up of, तो इसमें आप ईयर लोब कर लीजिए, फर्स्ट वाले में ear lobe. The dash is made up of three bones joint together, तो इसको जो है आप भर लीजिए hip bone. The dash forms the main axis of the body, इसमें आप बैक बोन भर लीजिए। द थाई बोन और femur is attach the hip bone, pelvic girdle भर लीजिए इसमें। A dash is place where two bones fit together, इसमें आप ज्वाइंट भर लीजिए। इसके अलावा आप ट्रू फॉल्स कर लीजिए। And all organs work together to perform different functions of the body, ये भी ये ट्रू है, आप टिक कर लीजिए। All joint in the body allow movement, नहीं ये फॉल्स कर लीजिए। The backbone consist of one long bone, ये भी फॉल्स कर लीजिए। और स्पाइन इज नॉट फ्लेक्सिबल, ये भी फॉल्स कर लीजिए। Ribs are straight in shape, नहीं ये भी आप फॉल्स कर लीजिए। तो ये सारा एक्सरसाइज आपको होमवर्क में करना है और इस चैप्टर को बार बार रीडिंग डालना है। रहने देते हैं आज के लिए इतना ही। Thank you very much.